हेलो स्टूडेंट्स, आज के ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे ट्रेन को बनाना सीख ट्रेन को कैसे बनाते हैं। नहीं तो हम किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर हम बनाना चाहते हैं तो हम वो कैसे बनाएंगे। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इंसर्ट मेन्यू में जाएंगे, यहाँ से हम क्रिएट करेंगे न्यू सिंबल। यहाँ पर हम नाम दे देते हैं फॉर एग्जांपल ट्रेन। जैसे हमने इसका नाम दे दिया ट्रेन, और यहाँ से हम क्लिक करेंगे मूवी क्लिप और हम करते हैं ओके। जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं, अब हम यहाँ से क्या करेंगे, ओवल शेप को सिलेक्ट करते हैं। ओवल को सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से हम इसको ब्लैक इसकी आउटलाइन कर देंगे और फिल कलर हम इसका कर देंगे व्हाइट। तो अब हम यहाँ पर और इसकी जो लाइन जो है वो हम चेंज कर देंगे, सॉलिड ही रहने देंगे। और यहाँ से अब हम इसको ओवल को क्रिएट करते हैं। जैसे हमने ओवल को क्रिएट किया, अब आप देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पे ओवल जो है वो क्रिएट हो गया है। अब हम क्या करेंगे, लाइन टूल से लाइन को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। ये लाइन ड्रॉ हो गई है। अब हम एक लाइन और ड्रॉ करेंगे लाइन टूल से ही। यहाँ से आप शिफ्ट प्रेस करके भी इसको ड्रॉ कर सकते हैं ताकि वो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन आ जाए। जैसे हमने इसको स्ट्रेट कर लिया है, अब हम क्या करेंगे, लाइन टूल की प्रॉपर्टीज में जाएंगे और यहाँ से हम कर देंगे लाइन जो है वो हमारी स्ट्रेट होगी। और दूसरा हम इसको क्यू शिफ्ट कर, जैसे हम क्यू प्रेस करेंगे तो हमारे पास करने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसको दोनों ऑब्जेक्ट्स को सिलेक्शन टूल से सिलेक्ट करेंगे और अब हम करेंगे इनको ग्रुप, मींस ग्रुप कर देंगे कंट्रोल जी करके। अब यह हो गया हमारा ग्रुप। ग्रुप होने के बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे थर्टीएथ फ्रेम पे आएंगे। जैसे हम थर्टीएथ फ्रेम पे आते हैं और यहाँ से हम राइट क्लिक करके इसको हम करेंगे F6। F6 करने के बाद हम यहाँ से क्रिएट अ मोशन के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे हम इसके ऊपर क्लिक कर देंगे, अब हम क्या करेंगे, एक बार हम इसका प्रीव्यू देखेंगे। यहाँ पर हमें अभी शो नहीं हो रहा है, हम इसको वापस बंद करते हैं। बंद करने के बाद हम एक बार इसको कंट्रोल जेड करते हैं, यह हमें यहाँ पर शो हो गया। यहाँ से अब हम इसकी कुछ पोजीशंस को चेंज करेंगे, जैसा कि हम चाहते हैं कि ये जो रोटेट हो।
यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेते हैं इसकी पोजीशंस को। जैसे हम इसकी पोजीशंस को सिलेक्ट करने के बाद अब हम क्या करेंगे, सीन वन पे आएंगे, नहीं तो आप यहाँ से क्रिएट मोशन के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से लाइब्रेरी को ओपन करेंगे। जैसे हम लाइब्रेरी को ओपन करेंगे, यहाँ पर जो है हमारा ये ऑब्जेक्ट जो है वो क्रिएट हो चुका है। यहाँ से हम जाएंगे सीन वन में। सीन वन में जाने के बाद जो हमारी जो यहाँ पर जो हमने ऑब्जेक्ट को क्रिएट किया था उसको हम यहाँ पे प्लेस कर लेंगे। और अब हम यहाँ से क्यू प्रेस करके हम इसमें थोड़ा सा चेंजेस करते हैं। जैसे हम इसमें यहाँ से कुछ कुछ चेंजेस किया, अब हम क्या करेंगे, यहाँ से थर्टीएथ फ्रेम पे आके राइट क्लिक करेंगे, यहाँ से क्रिएट ट्विन मोशन करेंगे। ट्विन मोशन करने के बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ से बनाएंगे एक रेक्टेंगल। एक बार हम कंट्रोल एंटर करते हैं, देखते हैं इस तरीके से हमारा जो ऑब्जेक्ट जो है वो क्रिएट हो जाता है। अब हम इसको करें कंट्रोल एल करने के बाद हम इसको सिलेक्ट करते हैं। सिलेक्ट करने के बाद हम इसको करेंगे कंट्रोल डी और अब हम इसकी डुप्लीकेट क्रिएट कर लेंगे। नहीं तो आप इसको कॉपी करके हम इसको कहीं पे भी इसको पेस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर हमें एक ऑप्शन आती है रोटेट की, जो कि हमें यहाँ पर अभी शो नहीं हो रही है। हमने यहाँ से रोटेट के ऑप्शन को सर्च करना है, नहीं तो आप यहाँ से इसको रोटेट कर सकते हो ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके। और यहाँ से हम इसको रोटेट करते हैं फॉर एग्जांपल ट्वेंटी पे। ट्वेंटी पे रोटेट करने के बाद अब हम देखेंगे, अब हम यहाँ से ट्विन क्रिएशन मोड तो है ही हमारे पास। और अब हम एक बार इसको कंट्रोल एंटर करके देखते हैं। ये देख रहे हैं हमारे पास जो ऑब्जेक्ट है वो हमारा इस तरीके से रोटेट हो रहा है, मीन्स ये हमारा मूव हो रहा है। इस तरीके से हम यहाँ से एक बार इसको क्लोज करते हैं, रेक्टेंगल बॉक्स में जाएंगे, यहाँ पर।
रेक्टेंगल बना के आप इसके इनको चारों साइड पे व्हील्स को सेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने ट्रेन या किसी भी ऑब्जेक्ट को आप मूविंग में ला सकते हैं। तो आज के ट्यूटोरियल में हमने एक एग्जांपल बनाना सीखा था कि हम ट्रेन का या हम मूविंग मूविंग ऑब्जेक्ट को हम कैसे मूव करा सकते हैं। Thank you.